नमस्कार दोस्तों, बहुत interesting topic, the character test of a man and a woman in a marriage. Character का भी और loyalty test, you can say a loyalty test for husband और wife. Loyalty of a woman और वाइफ और पत्नी इज चेक्ड व्हेन पति अपने जीवन में लोएस्ट होता है किसी भी कारण से, नौकरी चली गई, पैसा चला गया, पैसा फूक गया, नुकसान हो गया। जब भी मैरिज में लोएस्ट वो आएगा आदमी का स्टेटस, तब वुमन का बिहेवियर और loyalty will be tested. ये एक टाइम है, पता होना चाहिए शादी के अंदर कब टेस्टेड होता है। बहुत लोगों को इस चीज़ का एहसास नहीं है। और इसके विपरीत आदमी का टेस्ट कब होता है, आदमी के कैरेक्टर और loyalty का टेस्ट तब होता है जब शादी को साल सालों साल हो गए हैं और आदमी अब अपने जीवन में पीक हिट करता है इन टर्म्स ऑफ पैसा, फेम, शोहरत and per month earnings, cash flow. जब कहते हैं ना निकल पड़ी इसकी तो इसका टाइम शुरू या निकल पड़ी, उस टाइम पर वो क्या करता है, जब उसकी निकल पड़ती है लाइफ में, तब वो क्या करता है, वो उसका कैरेक्टर दर्शाता है। यहाँ पे मैं सेकंड वाली चीज़ को लेके थोड़ा और एक्सप्लेन करूँगा, आदमियों के लिए भी करूँगा, महिलाओं को मैं अभी इस वीडियो में थोड़ा छोड़ देता हूँ, ठीक है, आदमियों की बात करूँगा। आपने देखा होगा कई आदमी ऐसे हैं जो जब सक्सेसफुल हो जाते हैं तो जो महिला उनके साथ थी जब वो उतने सक्सेसफुल नहीं थे, मैं महिला वर्ड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आजकल काफ़ी मॉडर्न ज़माना भी आ गया है, वाइफ यूज़ नहीं कर रहा, ठीक है, तो आप पार्टनर या वैसे भी समझ सकते हैं, पर ज़्यादातर पत्नी ही मानेंगे हम। वो अपनी पत्नी को छोड़ देते हैं जब उनको बहुत रिच एंड फेमस हो जाते हैं। उनका साइकोलॉजी ये है, और इसके एस्पेक्ट्स पे भी चर्चा करेंगे कि आगे क्या होता है, एक आधा एग्जाम्पल लेके भी चर्चा लेने की कोशिश करेंगे ताकि आप सम, समझें इस एस्पेक्ट को। कोई इस तरह के वीडियोस नहीं बनाता, अगर पसंद आते हैं, मज़ा आता है तो एम ए जी लिखो, क्योंकि एक साइकोलॉजी है। आपने इस महिला से शादी करी, आप यहाँ थे ऐसे, तो आपकी साइकोलॉजी ये है, ये मैरिटल मैरिज की बहुत बड़ी साइकोलॉजी, और हमें कई बार इससे आज़ाद होना है अगर हमें अच्छी मैरिज जीनी है या हमारी शादी भी होनी है, क्योंकि बहुत लोगों की इस चक्कर में शादी भी नहीं हो रही है। यहाँ आप यहाँ थे तो आपने सोचा आपने इसको डिज़र्व किया कि आपकी इतनी ही औकात थी कि यही मिले। Over a period of time अब आपकी औकात होगी यहाँ, समय जैसे बीता, समय अच्छा आया, शोहरत मिली, फेम मिला, सक्सेस मिली, पैसा मिल रहा है, कैश फ्लो हो रहा है। अब ये महिला आपको ऐसे ही लगने लगती है। अब आपको लगता है कि यार यहाँ कोई क्यों ना मिले जो मेरे स्टेटस की है, अब मेरे वाले स्टेटस की है, मेरे सर्कल की है, मेरे लायक है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत सेक्सी है, और अब मेरी वो ट्रॉफी वाइफ टाइप लगे या मेरे साथ फ़ोटो खींचे तो मज़ा आए, या ऐसा कुछ फीलिंग्स आती हैं।
इसमें सबसे बड़ी गड़बड़ क्या है कि कभी भी ये इंसान खुश नहीं रह पाता ऐसी हरकत करने के बाद। बड़े फिल्म स्टार्स हैं जिनने हरकतें करी हैं, उनकी जब पिक्चरें बड़ी लीग में हो गई, पहले तो शादी कर ली अपनी उम्र से किसी से बड़ी से मान लो, या जैसे भी सक्सेस आई, आप एग्जांपल बताओ कौन कौन से स्टार्स हैं, मेल स्टार्स, दो दो शादियाँ, ठीक है, कईयों ने तीसरी शादी भी, कई की तीसरी तो नहीं करी शायद, हाँ दो ही करी है, ठीक है, दोनों की दो है, एक की दो भी टूट चुकी हैं, ठीक है, तीसरी की तरफ अग्रसर हैं। तो आप ये देखें कि वो खुश इसलिए नहीं रह सकता क्योंकि जो कोई भी इस तरह का फिल्म स्टार की बात नहीं कर रहा, कोई भी इंसान खुश नहीं रह सकता क्योंकि आप अगर एल्टो में बैठते थे किसी के साथ और अब आप यहाँ बी एम डब्ल्यू मेबैक बेंटली में बैठने का स्वाद है, तो इसके साथ ही मज़ा ज़्यादा आएगा, बिकॉज वो सेंस ऑफ अचीवमेंट इसके साथ ही लगे रहेगी। इसी ने आपका स्ट्रगल गरीबी देखी है, यही आपकी लाइफ की विटनेस है। क्योंकि आपने जब इसको छोड़ दिया तो वो जो आपकी ये वाली लाइफ का जो विटनेस था और वो स्टोरी थी, जो आपका वो स्ट्रगल था, वो गायब हो गया। अब जो इंसान आपकी लाइफ में नया जुड़ा है, नई जुड़ी है ये, ठीक है, इसके लिए इसका स्टेटस ये है और आपका ये, तभी ये आपके पास आ रही है। अब किसी कारण से आपका स्टेटस ये यहाँ से थोड़ा सा भी यहाँ फिसला तो फिर इसके लिए आप वो हो जाओगे जो आपके लिए वो ये होगी, आपको ये समझना है। तो इस स्ट्रेस में आदमी बहुत रहते हैं to now keep up with this success, and it is very difficult. कभी भी लाइफ में आप देखना कि अगर आप इस लेवल पे हो और आप इस लेवल पे पहुँच गए तो हमेशा इस लेवल पे रहना मुश्किल होता है। एक पीक होती है हर आदमी को, उसके बाद फिर वो यहाँ कहीं आके, यहाँ तो नहीं आता दोबारा, लेकिन यहाँ पे आके कहीं यहाँ कहीं सेटल होता है। पर वो यहाँ सेटल होना फॉर ए पर्सन जिसने इसको छोड़ दिया है, क्योंकि अगर इसको नहीं छोड़ा होता तो इसके लिए तो ये भी बहुत ग्रेट खुशी का सबब है, ये भी ग्रेट, ये भी ग्रेट, ये भी ग्रेट। वर्स्ट के सिनेरियो पे दोबारा यहाँ आ जाओगे तो ये she will accept here also because she has seen you here only for a big time, ठीक है। तो ये आदमी भूल जाते हैं और बहुत बड़ा गलती करते हैं कि वो आपकी लक्ष्मी थी, आपका वीनस था, उसकी किस्मत थी, उसकी वजह से आप यहाँ पहुँचे। मे बी एक और एक्टर हैं जिनने सुसाइड कर ली बिना शादी करे, उनका भी कुछ ऐसे ही हुआ था। मेल एक्टर अगर आप जाने, वो टीवी स्टार थे पहले और उनकी एक फीमेल टीवी स्टार थी जिनके साथ उनका काफ़ी घनिष्ठ था एंड दुनिया को पता था, गो राउंड बहुत कर रहे थे एंड बड़ी अच्छी जोड़ी लगती थी। पर उनका जब निकल निकल पड़ी इनकी, तब ये दूसरी तरह की आ गई और उनने उनको छोड़ दिया। बहुत चर्चा नहीं करेंगे, दिवंगत इंसान है, उस पर कैरेक्टर टाइप ज़्यादा नहीं चर्चा करेंगे, बट शायद आप मुझे बताओ कि अगर मेरे को ऐसा लगता है कि अगर वो ग्राउंडेड रहते उनके साथ तो शायद उनकी लाइफ में जो ये हादसा हुआ और अनफॉर्चुनेट काम हुआ शायद नहीं होता, शायद ये नहीं होता। क्योंकि आपको जीवन में वो ग्राउंडेड इंसान बहुत ज़रूरी है। जब आप हवा में उड़ते हैं, जब वो राहु की महादशा लगती है और राहु एक्ट करता है और हवा हवाबाजी हो रही होती है और आपको लगता है दुनिया मेरे कदमों में, दुनिया कभी किसी के कदमों में नहीं रहती।
बादल भी एक लिमिट के बाद रहते हैं, फिर बारिश होती है, गायब हो जाता है बादल भी। हर चीज़ का टाइम है। तो उस टाइम में जो आपके साथ आपके देखो दोस्त छूट सकते हैं, नए दोस्त बन सकते हैं, बाकी बहुत कुछ हो सकता है, पर आपका लाइफ पार्टनर, आपका पार्टनर, आपकी बीवी, उसको छोड़ना इस तरह जब आपकी निकल पड़े, ये बहुत घोर पाप है। और इसकी मेरे हिसाब से जो भी सज़ा या दर्द या वो है, वो अगले जन्म में नहीं, वो उसी जन्म में भोग के जाना पड़ता है। और हमारे सामने ये स्टोरियाँ प्ले आउट करती हैं। आप भी देखो आपकी लाइफ में ऐसा प्ले आउट हो रहा है क्या। तो कभी भी जीवन में ये सब पुरुषों को एडवाइस है, ज्योतिष के हिसाब से बता लो, कर्म कांड के हिसाब से बता लो, कार्मिक थ्योरी के हिसाब से बता लो, प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से बता लो, इंसानियत के हिसाब से बता दो, साइकोलॉजी के हिसाब से बता लो, साइंटिफिक कुछ भी हिसाब से बता लो, आपको साथ रखना है जीवन में। ठीक है, साथी बेडौल हो गया आपका, कुछ भी हो सकता था, आप भी बेडौल हो सकते हो, कुछ भी और हो सकता है। प्रोत्साहित करो, चीज़ों को करो, क्योंकि जीवन में जो अपने साथ रखते हैं वही सक्सेस उनकी। आप देखो कुछ इस तरह के एक्टर्स हैं अपने, ठीक है, शाहरुख खान, ठीक है, वो आप जाएंगे सक्सेस होगी, पीक हो जाएगी, फिर स्ट्रगल हो जाएगा, चार पाँच साल कुछ नहीं चलेगा, फिर नीचे आ जाएंगे, फिर ऊपर आ जाएंगे। क्योंकि वो जब समाज है ना, समाज में आप ये देखो अपने बिल गेट्स हैं, जैसे ही शादी गई कोई नहीं पूछता बिल गेट्स को, आप देख लो अभी, मतलब नहीं तो वो बिल मेलिंडा, बिल मेलिंडा और वो फॉर्मेशन उनकी कौन सा ट्रस्ट है, यहाँ घूम रहे वहाँ घूम रहे, कोई नहीं पूछता उसके बाद। एक बार आपका शादी का जो वो ऑरा है ना, वो गिरता है तो आदमी ख़त्म है। वो अब women is behind success, non success, वो मैं बहुत विश्वास नहीं करता उस चीज़ में। सक्सेस आदमी अपनी मेहनत से भी ले सकता है, लेकिन आ, एक महिला जो आपके साथ है उसका चेक कोई कंट्रीब्यूशन ना हो आपकी सक्सेस में डायरेक्टली, पर आपको नहीं पता कि कौन सी एनर्जीज और स्टार्स कैसे प्ले आउट कर रहे हैं। वो आपके साथ थी आपकी सो कॉल्ड not अमीरी में भी, तो वो छोड़ना, एक इस तरह का छोड़ना, डाइवोर्स होना और उस तरह के चीज़ों को करना, समाज जो अमेरिकन समाज है जो कि जहाँ पचास परसेंट डाइवोर्स होते हैं, ठीक है, वो भी इसको अच्छे से नहीं लेता, जहाँ पे इतना लिविंग इन कल्चर और मी माई सेल्फ टाइप उनका अप्रोच रहती है जीवन की, वो लोग भी इसको ठीक तरह से नहीं लेते। हम तो फिर भी भारतीय हैं, ठीक है। तो ये एक एस्पेक्ट था, कैरेक्टर ज़रूर टेस्ट होता है जब भी आप अच्छा करें। तो मेरा मानना ये है कि अपनी अर्धांगिनी के साथ उस सक्सेस को एक्चुअली शेयर करना है, उस वेल्थ को शेयर करना है, उस फेम को शेयर करना है, पार्ट ऑफ द सक्सेस बनाना है, एंड उसको लगे कि हाँ ये हुआ है तो इसके अंदर एक जर्नी थी, इस जर्नी में मैं इस इंसान के साथ थी एंड वो जर्नी ने ये डेस्टिनेशन दिखा रही है जो कि बहुत खूबसूरत अच्छा डेस्टिनेशन है, तो हम आज मिलके इसको देख रहे हैं। कल को हो सकता है फिर कुछ और ऐसा देखना पड़े जो उतना <laughs> अच्छा ना हो, तो भी साथ रहेंगे, ठीक है। तो इस भावना के साथ मेरे ख्याल जीवन जीना चाहिए। Because why I happen to make this videos of late मुझे बहुत कंसल्टेशन में इस तरह का आ रहा है कि बस वो पैटर्न मुझे दिख रहा है। बहाने तो देखो दस बार बना लोगे आप, ठीक है, वो रीज़न यही है कि आपकी अभी तक नहीं छोड़ी आपने, अब छोड़ रहे हो क्योंकि निकल पड़ी, निकल के आपका फिर किसी के साथ और हो गया, because you deserved, you thought that you deserved somebody types करके। तो बेसिक कारण ये है, बाकी कहने को तो बकवास पचास कारण आप इन्वेंट कर लो अपने, पर ये कारण है। पर ये कारण में मैं इतना बता सकता हूँ, इंसान खुश नहीं रहता, शादी तो कर लेगा। उन एक्टर्स को देख लो आप, उनके चेहरे पे अगर स्माइल लगती हो, अपने हाथ पे लिखना पड़ता है उनको कुछ कुछ दूसरी वाली के लिए कि भाई अब मैं ना तेरे को नहीं छोड़ूंगा, देखिए हाथ पे लिख दिया, पहली वाली को छोड़ रहा हूँ। और अब वो मुंह रुआसा सा ही रहता है, चेहरे पे स्माइल नहीं दिखेगी कभी भी आदमी को, देख लेना। कितनी खूबसूरत कर लो, कितनी सक्सेसफुल से कर लो, चेहरे पे नहीं स्माइल दिखती, चेहरे पे नहीं लगती, ठीक है। शादी के बारे में भी मैं कुछ और चीज़ें बताऊंगा कि शादी इतनी जल्दी गिव अप नहीं करना चाहिए, एंड उन पे भी वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो बताना। हज़ार रीज़न तोड़ने के हैं, अगर एक रीज़न नहीं तोड़ने का है तो भी बचा लेनी चाहिए, इज़ द मैसेज, ठीक है। एंड मैं उस पर बताऊंगा वीडियोस की, बहुत मैं जो कंसल्टेशन में करता हूँ वो बताऊंगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर uh, लिखिएगा कि please make video on that aspect also of marriage. Thank you very much.